Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके सामने daily current affairs लाता हूं। तो आज जो हमारी current affairs है वो दो दिन की है, that is second and third में दोनों की current affairs कंबाइन मैं आपके सामने लेके आया हूं और एग्जाम पर्सपेक्टिव से सारे क्वेश्चन कवर किए हुए हैं। कल हमारा लेक्चर नहीं आया था इसलिए आज मैंने कंबाइन कर दी सेकंड और थर्ड में की, तो जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो इस लेक्चर में आपको मिल जाएगी। ओके, तो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। ठीक है, आज मैं आपको एक चीज़ बताने वाला हूँ, याद रखिएगा, जो कि नई है। कहने का मतलब मेरी एक नई बुक अराइव हो गई है और उस बुक का नाम है, आप लोग सोच रहे होंगे क्या है, that is last ten months नहीं, लास्ट ट्वेल्व मंथ्स current affairs. अब आप देख रहे होंगे जून से लेके मई तक की सारी current affairs जो है वो यहाँ पर अवेलेबल है, याद रखिएगा। ठीक है, तो आप यहाँ पर देखिए हर चीज़ें जो है मैंने इसको बढ़ा दिया है, टेन मंथ से ट्वेल्व मंथ्स कर दिया। अच्छा, न्यू अराइवल याद रखिएगा, और एग्जाम के लिए क्योंकि एक साल की current affairs बहुत ज़रूरी होती है, बहुत लोगों ने डिमांड किया था सर वन ईयर की current affairs हमको चाहिए, तो पूरी एक साल की current affairs है ये, याद रखिएगा, टोटली अपडेटेड है। ये बुकलेट को आपको सॉफ्ट कॉपी फॉर्म में मैं प्रोवाइड कर दूंगा और ईजिली जाकर आप किसी भी शॉप से आके प्रिंट आउट करा सकते हैं। करना क्या है, आपको नीचे व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ उस पर आप पिंग करिए और मैं आपको बुकलेट प्रोवाइड कर दूंगा। बट याद रखिए इसके कुछ चार्जेस हैं, वो इसके साथ साथ मैं आपको अदर बेनिफिट्स भी प्रोवाइड करूंगा। तो वन टाइम चार्जेस हैं तो आपको बहुत इंपॉर्टेंट ये बुकलेट जो है वो मिल जाएगी। तो लास्ट ट्वेल्व मंथ current affairs याद रखिएगा, तुरंत मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, नंबर नीचे मेंशन है। एग्जाम के लिए आपके लिए ये बुक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है, याद रखिएगा। और हर चीज़ें जो मैंने अभी तक एक साल में पढ़ाई है वो इस बुकलेट में अवेलेबल है। तो कम टाइम है, जल्दी से पढ़ के जाना तो आप इसको पढ़ सकते हो। ठीक है, तो इस बुक के लिए नीचे व्हाट्सएप नंबर दिया है, तुरंत आप व्हाट्सएप करिए ट्वेल्व मंथली current affairs के लिए। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं सेकेंड और थर्ड में जो है उसमें क्या क्या चीज़ें एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। तो देखिए हम पहले क्वेश्चन पे आते हैं हमारे, that is what is the theme of International Labour Day 2024। I think आप सबको पता होगा इंटरनेशनल लेबर डे हम कब सेलिब्रेट करते हैं, that is on first May. Okay, इसलिए मैंने क्वेश्चन थोड़ा टिपिकल रखा, मैंने यहाँ पर थीम पूछी हुई है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे चार ऑप्शंस दिए गए हैं, एक लिखा हुआ रेजिलिएंट रिकवरी लिखा हुआ है, ऐसे करके थीम्स लिखी हुई हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं आपके सामने जब आपसे थीम्स पूछी जाती हैं। ओके, आपको थीम्स को किस तरह देखना है, सिर्फ एक लाइन पढ़नी है और आपको याद रखना है कि ये लेबर डे की थीम है। जैसे इसका correct answer option number A है, ensuring safety and health health at work in the changing climate. याद है, ensuring safety and health at work in the changing climate इस बार की थीम है। तो चेंजिंग क्लाइमेट में आपको पता है आपको अपनी हेल्थ को ध्यान रखना है, सेफ्टी को ध्यान रखना है at at work in changing climate. Okay, तो इस बार की ये थीम थी। और आप कहते हैं इंटरनेशनल लेबर डे या इंटरनेशनल वर्कर डे पूछे तो फर्स्ट में is the correct answer. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number second, recently which country signed an agreement किसके साथ, with government of Bangladesh, okay, to renew the MOU, that is memorandum of understanding, to train 1500 Bangladeshi officer from 2025 to 2030। याद रखिएगा, तो आप बांग्लादेशी ऑफिसर्स को ट्रेन करने वाले हैं, उनके भी सिविल सर्विसेज के लिए देखिए रोल प्ले कर रहे हैं। कौन सी कंट्रीज ने एमओयू साइन किया है, रिन्यू किया है, ऑप्शंस आपके सामने, और I think you can directly guess the correct answer, क्योंकि पाकिस्तान के फैसिलिटीज नहीं होंगी इतनी। इसका correct answer option number D, that is India. Okay, अभी इंडिया में गए भी थे, याद रखिएगा जो हमारे department of administrative reforms and public grievance के सेक्रेटरी हैं, उनकी टीम वहां पे गई थी, उन्होंने रिन्यू भी किया है कि उनको ट्रेन करेंगे। ओके, तो 1500 बांग्लादेशी सिविल सर्वेंट्स को ट्रेन किया जाएगा इंडिया में इन 2025 से लेकर 2030 तक। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, दैट इज क्वेश्चन नंबर से बांग्ला और बांग्लादेश और इंडिया के रिलेशंस भी अच्छे होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड में आते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट अभी न्यूज में भी चल रहा है, that is smart system. Okay, question क्या है? Recently which organisation successfully tested the next generation smart system. Smart system का फुल फॉर्म है supersonic missile assisted release of torpedo, torpedo याद रखिएगा। तो supersonic missile assisted release of torpedo, इसको आप स्मार्ट सिस्टम कह रहे हैं, जिसकी अभी टेस्टिंग हुई है फर्स्ट मई 2024 में। ओके, तो सीधा पूछा गया है किसने टेस्ट किया है, ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, है ना, इसरो है, डीआरडीओ है, नासा है, ठीक है। तो देखिए आप कैसे गेस कर सकते हैं। सबसे पहले तो देखिए सुपरसोनिक मिसाइल, अब ये ऑप्शन स्मार्ट सिस्टम आप सोच सकते हैं ये रशिया या इन्होंने टेस्ट किया होगा, नहीं। याद रखिए अभी रिसेंटली उड़ीसा के चंदीपुर जगह है, आपको पता होगा, जहां पर डीआरडीओ मिसाइल वगैरह की सब टेस्टिंग करता है। इसरो तो सैटेलाइट की करता है, तो इसरो आप कट कर सकते हैं। इसका correct answer option number A, that is a DRDO. Okay, तो डीआरडीओ ने अभी सुपरसोनिक मिसाइल असिस्टेड टॉर्पेडो की याद रखिए सक्सेसफुल टेस्टिंग भी की, और मैंने अभी आपको बताया उड़ीसा के चांदीपुर जो जगह है आपको पता होगा, that is APJ Abdul Kalam island है, ठीक है, वहां से टेस्टिंग की गई है, सक्सेसफुली टेस्टिंग हुई है, ठीक है। तो आपसे सीधा क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि ये स्मार्ट सिस्टम क्या है, ऐसा क्वेश्चन भी आपसे पूछ सकते हो, तो आपको फुल फॉर्म भी पता होना चाहिए, ठीक है। और याद रखिएगा इंडियन नेवी को ये मिलने से, स्मार्ट सिस्टम मिलने से इंडियन नेवी की याद रखिएगा ऑफकोर्स उनकी जो कैपेबिलिटीज हैं उनकी डेवलपमेंट होगी। ओके, तो मैं लिखा भी ये देख सकते हैं कि this delivery to being developed by DRDO for Indian navy के लिए बनाया जा रहा है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले डीआरडीओ के बारे में full form, defence research development organisation 1958 के अंदर फॉर्म हुआ था। किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है? डिफेंस है तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर आता है। न्यू दिल्ली हेडक्वार्टर है और समीर कामत जो है वो एट प्रेजेंट इसके क्या है, चेयरमैन है, किसके? डीआरडीओ के। ये बेसिक डीआरडीओ के फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number fourth. Question number fourth क्या है? Which will host 46 Antarctica treaty consultative meeting, जिसको आप ATCM 46 भी कह रहे हैं, and 26th meeting of committee for environmental protection, ये दैट इज शॉर्ट फॉर्म कह रहे हैं सीईपी 26, कोई 26 है। ओके, अब ये कौन हेल्ड करने वाला है, इंपॉर्टेंट क्यों होता है? इंपॉर्टेंट कोई क्वेश्चन तब पूछे जाते हैं जब कोई मीटिंग्स इंडिया में हो। बिल्कुल इंडिया में केरल में मीटिंग होने वाली है, तो correct answer option number A, that is India. अब आप सोचेंगे सर इंडिया में कब होगी ये? मई के टाइम पर होगी, मैं आपको टाइम भी बता देता हूँ, ट्वेंटी मई से थर्टी मई तक याद रखिए India will host this meeting. और जो मैंने अभी बताया कोची केरल में मीटिंग्स होंगी। तो हो सकता है आपसे ये भी पूछ सकते हैं इंडिया की किस सिटी में होगी, तो answer would be Kochi Kerala. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, है ना, और आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, मैंने यहाँ पर डिटेल्स भी लिखी हुई है कि National Centre for Polar and Ocean Research जो Union Ministry of Earth Science के अंदर आता है वो इस मीटिंग को होस्ट करेगा, ठीक है। तो दैट इज नॉट इंपॉर्टेंट, सिर्फ वो आपसे पूछेंगे सिटी का नाम, ओके, और ये पूछेंगे कौन सी कंट्री होस्ट करेगी, तो इंडिया आपको मार्क करना पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, who became the vice chief, याद रखिए वाइस चीफ पूछ रहा हूं, naval staff on first May 2024। तो 2024 में वाइस चीफ कौन बने, चीफ नहीं पूछा हूं, वाइस चीफ कौन बने, ये उनकी इमेज है, उनका नाम आपको बताना है, ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं, ठीक है। अब इसमें मैं सीधे आपको करेक्ट आंसर बताऊं जिसमें आपको याद हो सके, तो याद रखिएगा वाइस एडमिरल कृष्ण स्वामीनाथन, ठीक है। तो आपको याद रखना है correct answer that is option number C. आप इनका डिटेल्स भी देख सकते हैं, vice admiral Krishna Swaminathan was appointed as vice chief of naval staff on first May. तो याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, that is question number six, on which date world tuna day 2024 is celebrate. अब आप कहेंगे सर टूना डे ये क्या होता है? टूना एक फिश होती है, याद देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, याद देखिए टूना एक फिश होती है जिसका डे सेलिब्रेट किया जा रहा है। जनरली वर्ल्ड में मैक्सिमम कंज्यूम भी होती है टूना फिश। तो मैंने पूछा है किस दिन इसको सेलिब्रेट करते हैं टूना फिश डे, याद that is world tuna day कब सेलिब्रेट करते हैं, ऑप्शंस दिए गए हैं। इसका करेक्ट आंसर सेकेंड मई को। कब सेलिब्रेट करते हैं? सेकेंड मई को सेलिब्रेट किया जाता है। याद रखिए to raise the awareness of the importance of tuna and promote more sustainable fishing practices को प्रमोट करने के लिए डे सेलिब्रेट किया जाता है। 2017 में फर्स्ट टाइम सेलिब्रेट किया गया था, ओके, तब से ये सेलिब्रेट किया रहा हूं। मैंने बताया टूना एक पॉपुलर फिश है जो वर्ल्ड में कंज्यूम होती है ऑल ओवर द वर्ल्ड, ओके। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। तो सिर्फ आपको डेट याद रखना, that is second May, okay. Next question, अब आप कहेंगे सर ये क्वेश्चन तो आपने पहले भी कराया, बिल्कुल कराया, बट यहाँ पर कुछ मैंने पॉइंट्स इंपॉर्टेंट पूछे हैं। क्वेश्चन क्या है, अभी आपको बताऊंगा दिनेश कुमार त्रिपाठी जी जो हैं, ओके, वो रिसेंटली क्या बने हैं, he has been the Indian Navy के क्या बने हैं, नेवल स्टाफ के चीफ बने हैं। अभी मैंने वाइस चीफ पूछा आपसे, चीफ बने हैं, सबको पता है, ये मैं क्वेश्चन पूछ भी चुका हूं, ठीक है। बट मैंने यहाँ पर थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज कर दिया और पूछा है कौन से नंबर के चीफ हैं, ठीक है। So now this become interesting कि यार मैंने ये तो पढ़ लिया था चीफ बने हैं नेवी के, बट कौन से नंबर के चीफ बने हैं, ये इंटरेस्टिंग होता है। अब देखिए ऑप्शन 25, 26, 27, 29, तो क्लोज ऑप्शंस भी दे दिए just to confuse you, but correct answer आपको याद रखना है क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है ट्वेंटी सिक्स, याद रखिएगा ट्वेंटी सिक्स है, देख सकते हैं ट्वेंटी सिक्स नेवल चीफ है दिनेश कुमार त्रिपाठी जी। और आपको सब ये भी पता होगा कि मैंने बताया वाइस चीफ कौन है, कृष्ण स्वामीनाथन, अभी मैंने डिस्कस किया कुछ देर पहले। और याद रखिए हरि कुमार जो थे इनको सक्सीड करके बने, पहले हरि कुमार थे, याद रखिएगा, अब जो है वो दिनेश कुमार त्रिपाठी जी हैं, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख के कुछ लोग कहेंगे सर ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, बिल्कुल पूछे जाते हैं। लास्ट ईयर अगर आप असिस्टेंट कमांडेंट यूपीएससी का पेपर देखोगे तो उसमें फुटबॉल से ऐसा क्वेश्चन आया था, ठीक है। अभी क्रिकेट न्यूज में इसलिए मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं, है ना। रोहित शर्मा आपको पता होगा इंडियन टीम के कैप्टन है, जो अभी 2024 में जो हमारा वर्ल्ड 2020 होने वाला है, कहां पर, यूएसए और वेस्ट इंडीज में, उसमें इंडिया को लीड करेंगे, ओके। तो मैंने क्वेश्चन पूछा है कि इंडिया को ग्रुप ए में रखा गया है, ठीक है, क्वालिफायर्स में, याद रखिएगा क्वालिफाइंग मतलब उनमें से फिर क्वालिफाई करेंगे, आगे टीम्स जाएंगी क्वार्टर फाइनल्स में, ओके। तो मैंने पूछा है ग्रुप ए में इंडिया को रखा गया है, और इंडिया के साथ और कौन सी अदर टीम्स हैं उस ग्रुप ए में, क्वेश्चन ये है। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन क्या आए हैं, बिल्कुल आए, मैंने बताया आपको फुटबॉल में ये क्वेश्चन आ चुका है, वो भी असिस्टेंट कमांडेंट जैसे यूपीएससी के एग्जाम में पूछा गया है, तो मेरा मानना है ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। और आपको मुझे बताना है किस इंडिया के साथ और कौन सी कंट्रीज जो है उस ग्रुप पे हैं, ठीक है। तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, मैं आपको हिंट देता हूँ, पाकिस्तान तो है ही, बट सब में ही पाकिस्तान ऑप्शन है, ठीक है। दूसरा मैं आपको बताता हूँ कनाडा है उसमें, यूएसए है उसमें और आयरलैंड है। तो आप देख सकते हैं इसमें पांच कंट्रीज हैं, India, Pakistan, Canada, USA and Ireland, ठीक है। फाइव कंट्रीज है, यूएसए, कनाडा, अब यही सब घटिया टीम्स हैं। आप सोचोगे सर यहाँ पे बहुत रन पड़ेंगे, तो आप खुश मत होना, याद रखिएगा ये कनाडा और यूएसए है, ठीक है। आयरलैंड तब भी थोड़ा मैं काउंट कर लूंगा, बट पाकिस्तान मेन टीम रहेगी जिसके साथ आपका बैटल रहेगा। फिर आप इनमें से दो टीम क्वालिफाई करेंगी, फिर जाके आगे चल के सुपर एट होगा, याद रखिएगा। फिर ऐसे करते करते फिर फाइनली फाइनल मैच होगा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि इंडिया को किस पूल में रखा गया है, पूल ए में रखा गया है, ओके। और आपको ही पता है अभी रिसेंटली क्यों क्वेश्चन पूछा हूं, क्योंकि इंडिया का स्क्वाड आ गया है ट्वेंटी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का, ठीक है। और इंडिया ने अपनी टीम अनाउंस कर दी, इसमें वाइस कैप्टन जो है वो हार्दिक पांड्या है। चलिए आप लोग मुझे बताइए, इसमें एक प्लेयर है रिंकू सिंह, ओके। तो लोग स्पोर्ट्स के प्लेयर होंगे, उन-, जो क्रिकेट देखते हैं उनको आइडिया भी होगा रिंकू सिंह के बारे में। क्या आपको लगता है वो टॉप फिफ्टीन में नहीं है, उनको रिजर्व की तरह ले जा रहे हैं, क्या उनको टॉप फिफ्टीन में होना चाहिए रिंकू सिंह को? और अगर होना चाहिए तो किस प्लेयर को आप यहां से हटाएंगे और रिंकू सिंह को ऐड करेंगे? कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करिए, मैं देखना चाहता हूं कौन-कौन लोग थोड़े स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट रखते हैं और इस पर मुझे बताइए, ठीक है। और पाकिस्तान के साथ हमारा मैच नाइन्थ जून को है, तो रेडी रहिएगा, आई होप हम पाकिस्तान को हरा पाएंगे, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन्थ। नाइन्थ क्या है? What is K two eighteen B recently seen in news? ऐसा नहीं है K two, K two eighteen B जो अभी न्यूज़ में है, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में भी ये न्यूज़ में था, ओके, जब इसकी डिस्कवरी हुई थी, बट अभी दोबारा क्यों न्यूज़ में आ गया, ठीक है, क्योंकि इसके बारे में कुछ पता चला है। सबसे पहले बताता हूँ ये है क्या, क्या ये ब्लैक होल है, क्या ये एस्ट्रॉइड है, सबमरीन है, एक्सोप्लैनेट है, क्या है ये? ये बिल्कुल सिंपल वे है, क्वेश्चन यूपीएससी का ऐसे क्वेश्चन फ्रेम करता है, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर है एक्सोप्लैनेट है। आप कहेंगे एक्सोप्लैनेट क्या होते हैं? क्या कि ऐसे प्लैनेट जो हमारे सोलर सिस्टम के पार्ट नहीं होते हैं और सोलर सिस्टम से बहुत दूर रहते हैं, ठीक है, सोलर सिस्टम के पार्ट, पार्ट नहीं है, याद रखिएगा। Exoplanet are the planets that orbit other stars, वो याद है अदर स्टार्स को ऑर्बिट करते हैं, but they are beyond the solar system, solar system से बाहर रहते हैं वो, ऐसे प्लैनेट्स को हम कहते हैं एक्सोप्लैनेट, ओके। अभी रिसेंटली याद रखिएगा इस पर, ये वैसे ही पहले ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में भी न्यूज़ में था, बट अभी रिसेंटली कुछ डाटा आया है नासा के जेम्स वेब टेलीस्कोप जो है, याद रखिएगा, उसने कुछ डाटा बताया। क्या डाटा बताया कि fifty percent likelihood of dimethyl sulphide gas जो है वो इस एक्सोप्लैनेट के टू एटीन बी में है, जिसकी वजह से ये वापस न्यूज़ में आ गया। तो मेरा मानना है आपसे ये नहीं पूछेंगे क्या डाटा है, सीधा पूछेंगे ये जो आपके सामने सैटेलाइट न्यूज़ में है, ये एक्सोप्लैनेट न्यूज़ में ये है क्या, तो आपको आंसर देना पड़ेगा दैट इज एक्सोप्लैनेट।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है। ओके, क्वेश्चन क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अभी आजकल न्यूज में भी चल रहा है। Which pharmaceutical company admitted that its corona vaccine Covishield okay that could cause side effects. ये अभी किस कंपनी ने बोला, मतलब ये किस कंपनी की है कोविशील्ड, याद रखिएगा आपने भी लगवाई होगी। चलो पहले कमेंट बॉक्स में बताओ आप में से किसने कोवैक्सीन लगवाई है या कोविशील्ड लगवाई है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में बताओ। आपको सर मुझे नहीं पता, ठीक है, तो जाकर ऐप डाउनलोड कर लो, आरोग्य सेतु ऐप जो था आपका, ठीक है, वहाँ से जाके चेक करके मुझे कमेंट बॉक्स तो आपने कौन सी वैक्सीन लगवाई थी, कोविशील्ड या कोवैक्सीन। तो आप सोचोगे सर इसमें मैं कुछ बोलूँगा, देखिए मेरा ये सीधा सा मानना है, क्वेश्चन जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से वो मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि अभी उस पहले बताओ इसको बनाया किसने, पहले तो क्वेश्चन ये देखते हैं अपन, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने भारत बायोटेक, सीरम इंस्टीट्यूट, कुछ लोग सोच रहे होंगे सर सीरम ने बनाया, हमने न्यूज़ में सुना, सीरम ने नहीं बनाया, इसको याद रखिएगा, मैंने पहले ही बता दिया आपको, दैट इज अ कंपनी कौन है, फार्मास्यूटिकल कंपनी है, ठीक है, और इस, इसका नाम है, याद रखिएगा, अस्ट्राजेनेका, ठीक है। अस्ट्राजेनेका जो है इसने इसको बनाया है, ठीक है, याद रखिएगा। और अभी न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि इसने बोला है कि कोवैक्सीन लगने, या सॉरी कोविशील्ड जो है, याद रखिए, दैट इज कोविशील्ड जो वैक्सीन है, याद रखिएगा, जो इंडिया में भी बहुत लोगों को लगाई गई थी, इसके लगने की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, ठीक है। ऐसा इस यूके फार्मास्यूटिकल जो जाइंट है, याद रखिए इसका नाम है अस्ट्राजेनेका, उसने ये क्लेम किया है, मतलब कुछ क्लॉटिंग हो सकती है जिसकी वजह से हार्ट अटैक आ सकता है, ऐसा इसने एडमिट किया है, ठीक है। अब आप लोग सोचोगे सर हमने लगवाई है तो क्या अब हमारे हार्ट अटैक आ जाएगा क्या हमें, ऐसा कुछ नहीं है। देखिए ये तो वक्त बताएगा वैसे तो, बट इतने साल हो चुके हैं, दो साल हो चुके हैं, उसका इफेक्ट जो है वो कहा जा रहा था कि बहुत जल्दी आपको देखने को मिलेगा, विद इन थ्री टू फोर वीक्स में इफेक्ट देखने को मिलेगा, बट ऐसा हुआ नहीं है। तो लेट्स वेट, और इसके बाद डिटेल्स आएंगी तो हम इसमें हम डिस्कस करेंगे, बट अभी याद रखिएगा ये न्यूज़ में है इसलिए मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, कि इसको, इसको यूके की जो फार्मास्यूटिकल कंपनी किसने बनाया था वो मैंने आपको यहाँ पर डिस्कशन में बता दिया है। ओके, तो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसने अभी कुछ डाटा रिवील किया है इसलिए न्यूज़ में आ गई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following state is celebrated its foundation day every year on first May को सेलिब्रेट करता है, ठीक याद रखिएगा। और the formation of the state in 1960, मतलब फर्स्ट मई 1960 को वो स्टेट फॉर्म हुआ था। तो मैं पूछा हूँ कौन सा स्टेट है जो सेलिब्रेट करता है फर्स्ट मई 1960 को जो फॉर्म हुआ था, इसलिए फर्स्ट मई को फॉर्मेशन डे सेलिब्रेट करता है, ठीक है। दो स्टेट्स हैं ऐसे, मैं आपको बता देता हूँ। तो ऑप्शंस दिए गए हैं, कॉम्बिनेशन बने हुए, बट आपको सीधे याद रखना है महाराष्ट्र के बगल में गुजरात है, Maharashtra and Gujarat, that is option number A, Maharashtra and Gujarat. Okay, और महाराष्ट्र की बात करूं तो याद रखिएगा महाराष्ट्र की कैपिटल जो है वो गांधीनगर है, और जो सॉरी गुजरात की कैपिटल जो है वो गांधीनगर है, और महाराष्ट्र की कैपिटल आप सबको पता है मुंबई है। दोनों के सीएम आपको बताऊँ भूपेंद्र भाई हैं, इधर के एकनाथ शिंदे हैं, दोनों में ही बीजेपी की गवर्नमेंट है। ओके, आपको मुझे बताना है गुजरात में लोकसभा सीट ज़्यादा है कि महाराष्ट्र में लोकसभा सीट ज़्यादा है। कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ महाराष्ट्र में लोकसभा सीट ज़्यादा है कि गुजरात में, या आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में ट्वेल्थ में आते हैं, interesting question, important question. Nation का पहला कॉन्स्टिट्यूशन पार्क जो है वो कहाँ बनाया जा रहा है, किस सिटी में या किस स्टेट में? स्टेट पूछे तो महाराष्ट्र होगा, सिटी पूछे तो करेक्ट आंसर होगा पुणे। याद रखिए पुणे में स्टैब्लिश किया जा रहा है। सीधा क्वेश्चन आएगा, इंडिया का फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन पार्क कहाँ बनाया जा रहा है? करेक्ट आंसर है पुणे, याद रखिएगा, ठीक है। देख इंडियन आर्मी और पुनीत बलन ग्रुप जो है वो मिलके, याद रखिएगा, इंडिया का पहला कॉन्स्टिट्यूशन पार्क जो है वो स्टैब्लिश कर रहा है कहां पर? That is at Pune. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which country set to launch, याद रखिए, चांग सिक्स लूनर प्रोब, ठीक है, मून के लिए मिशन है, carrying Pakistani I cube Q mission also. मतलब पाकिस्तान तो की तो हिम्मत नहीं है कि वो मून तक पहुंच जाए वैसे तो, है ना, बट चाइना की मदद से उसका भी एक मिशन जो है मून तक पहुंच जाएगा, क्योंकि ये जो मिशन जा रहा है चाइना का, ठीक है, इसका पहले पूछा किस कंट्री ने लॉन्च किया, तो करेक्ट आंसर चाइना ही है। आई थिंक बहुत लोग इस पढ़ के ही बता देंगे पाकिस्तान को कौन हेल्प करेगा, चाइना ही हेल्प करेगा, तो इसका करेक्ट आंसर चाइना है। चाइना की मदद से पाकिस्तान भी वहाँ पहुँचने वाला है, याद रखिएगा। तो देख सकते हैं, याद रखिएगा, चांग सिक्स मिशन जो है प्राइमरी ऑब्जेक्टिव उसका क्या है? To gather sample far side of the moon. तो फार जो साइड है मून की वहां से कुछ सैंपल्स कलेक्ट करेगा, ओके। और याद रखिए इस चाइनीज मिशन को जो है will also carry Pakistan miniature satellite जो है, इसका नाम है आई क्यूब कमर क्यूब सेट, याद रखिए इसको भी वो ले जा रहा है वहां पर, है ना, जिसकी वजह से ये अभी न्यूज़ में है, पाकिस्तान और चाइना कोलैबोरेशन है इस पर, है ना। तो आपको जस्ट याद रखना पाकिस्तान का जो मिशन जा रहा है वो द हेल्प ऑफ चाइना जा रहा है, ओके। और आपको भी पता है पाकिस्तान चाइना को बहुत, चाइना पाकिस्तान को बहुत हेल्प करता है, ओके। चलिए next, who has been appointed as a director of Department of Promotion of Industry and Internal Trade DPIIT का डायरेक्टर कौन अपॉइंट हुए हैं? ठीक है, ऑप्शंस आपके सामने दिए गए हैं। शी इज अ वुमेन, आपको बताना ऑप्शंस आपके सामने, सारी वुमेन्स के नाम लिखे मैंने। करेक्ट आंसर प्रतिमा सिंह, याद रखिए प्रतिमा सिंह जो है ये अपॉइंट हुई हैं, याद रखिए आईआरएस ऑफिसर हैं और ये अपॉइंट हुई हैं, ठीक है। आप मुझे बताइए ये जो है DPIIT, मैंने अभी आपको बताया department of promotion industry internal trade जो है, ठीक है, फाइव ईयर्स के लिए अपॉइंट हुई है, ये किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है? ऑप्शन है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस या ministry of commerce. Comment box में मुझे बताओ मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आता है या मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंदर आता है, ओके। और अगर ये मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर आता है तो फाइनेंस मिनिस्टर का नाम लिखना, और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंदर आता है तो कॉमर्स मिनिस्टर जो सेंट्रल में है उनका नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करना, क्योंकि अभी प्रतिमा सिंह अपॉइंट हुई हैं, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number fifteen, recently which state suspend the licence of fourteen Patanjali Ayurveda products? Ayurveda के 14 प्रोडक्ट्स को याद रखिए उसका लाइसेंस जो है वो कैंसिल कर दिया, किस स्टेट ने किया है? आपको भी पता अभी ये न्यूज़ में भी चल रहे हैं बाबा रामदेव जी। क्यों न्यूज़ में चल रहे हैं? क्योंकि उनके जो एडवर्टीजमेंट है उन्होंने फेक प्रोमिसेस किए हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने भी इनको बहुत डांटा है कि आप जो फेक प्रोमिसेस किए हैं उसके लिए जनता से सॉरी मांगे, ओके। बट अभी किसी स्टेट ने इनके लाइसेंस फोर्टीन पतंजलि के आयुर्वेद प्रोडक्ट को याद रखिए इन्होंने क्या कर दिया है, सस्पेंड कर दिया। किस स्टेट ने किया है, ठीक है, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा। आपको लोग सोचोगे सर ये तो बीजेपी रूलिंग है, ये भी बीजेपी, ये भी बीजेपी, तो पंजाब ने किया होगा, ठीक है, क्योंकि पतंजलि जो है बाबा रामदेव को बीजेपी सपोर्ट करती है। कुछ लोग ऐसा सोच रहे होंगे, ऐसा कुछ नहीं है। याद रखिए इसको सस्पेंड जो किया वो उत्तराखंड ने किया है, ठीक है, और Uttarakhand is a BJP ruling state, okay. और the drug regulator of Uttarakhand ने सस्पेंड किया, मैंने वही रीजन बताया, due to repeatedly publishing misleading advertisement की वजह से ऐसा किया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले उत्तराखंड आपको पता होना चाहिए वहाँ के सीएम कौन है, पुष्कर सिंह धामी जो है वो सीएम है, और जो गवर्नर है गुरमीत सिंह कौन है, वहाँ के गवर्नर है उत्तराखंड के, ठीक है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। Recently who clinch the women's title in sixth Asian carrom championship? Sixth Asian carrom championship में आपको बता दूं ये चैंपियनशिप मालदीव्स में हो रही थी, बड़ी ब्यूटीफुल जगह है। सोचिए कैरम अगर आप अच्छा खेलो तो इस चैंपियनशिप में आपको मालदीव्स घूमने को मिल जाता है इंडिया में। बट किसने याद रखिए वुमेन टाइटल जीत लिया है, इंडियन ही है जिसने वुमेन टाइटल जीता और she is very famous. Okay, carrom की बात करें और उनका नाम याद ना हो, that is Rashmi Kumari. Okay, और कैरम के सारी चैंपियनशिप ये जीतती रहती हैं रश्मि कुमारी, और इन्होंने वहाँ पर भी टाइटल जीता है। वैसे तो मैक्सिमम टाइटल जितने भी कैरम के थे सब इंडिया ने ही जीते हैं। ओके, चाहे वो डबल्स हो, सब कुछ इंडिया ने ही जीता है, याद रखिएगा। बट मैंने वुमेन्स का पूछा है, करेक्ट आंसर रश्मि कुमारी। मैं बता दूं ये इवेंट जो है, ठीक है, ये ट्वेंटी सेवन्थ अप्रैल से लेकर फर्स्ट मई तक चल रहा था, जो कि मालदीव्स में चल रहा था। तो ये भी पूछ सकते हैं आपसे सिक्स एशियन कैरम चैंपियनशिप कहाँ हुई, तो आंसर आपको मालदीव्स लगाना है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में मुझे मालदीव्स की कैपिटल क्या है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करोगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इंडिया होस्ट करने वाला बैडमिंटन वर्ल्ड जूनियर चैंपियनशिप 2025। मैं फिर से बता रहा हूं, India is going to host badminton world junior championship 2025। मैंने पूछा किस सिटी में ये होस्ट होगा। Now this become interesting, क्योंकि सबको पता था ये चैंपियनशिप इंडिया होस्ट करेगा, बट किस सिटी में है, now this become a difficult question. Okay, Bengaluru, New Delhi, Guwahati, Ahmedabad. आपको लोग सोच रहे होंगे सब कुछ समझ में नहीं आया, न्यू दिल्ली मार्क कर देते हैं, but New Delhi is not the answer. Correct answer north east है, that is option number C, Guwahati में होस्ट होने वाला है। याद रखिएगा, याद रखिएगा। देखिए national centre of excellence for badminton Guwahati will host 2025। क्या देखिए बैडमिंटन चैंपियनशिप जो होने वाली है वर्ल्ड जूनियर चैंपियनशिप, वो गुवाहाटी में होगी, ठीक है। तो एग्जाम के लिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट, गुवाहाटी आप सबको पता है असम में, ठीक है, असम में है। तो आप मुझे बता दीजिए असम के गवर्नर कौन है, सीएम मत बताइए, असम के गवर्नर कौन है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, तो ये थे आज के, याद रखिएगा जो मैंने कंबाइन आपको Current Affairs बता दी है। एग्जाम पर्सपेक्टिव से जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे कवर करता हूँ मैं, सारे पॉइंट्स लेके आता हूँ जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है उनको हम कवर नहीं करते हैं, ठीक है। अब याद रखिएगा अगर आप एग्जाम देने वाले हो, ठीक है, तो आपको पिछले एक साल की Current Affairs पढ़ के जानी है, ठीक है। अब एक साल की Current Affairs कैसे पढ़ोगे, तो ये है मेरी बुकलेट 12 मंथली Current Affairs. ये बुक में याद रखिएगा सारी Current Affairs जो है सारी मैंने मेंशन कर दी है, टोटली अपडेट कर दी। आप इस Current Affairs को ईजिली पढ़ सकते हो और आराम से एग्जाम को क्रैक करो, पूरी अपडेटेड है। और एग्जाम से पहले अगर ये पढ़ के चले गए तो एग्जाम तो नहीं रुक रहा आपका, ठीक है, वो तो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो Current Affairs की चिंता करने खत्म करो और इस बुकलेट को ऑर्डर करने के लिए मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया है, कुछ चार्जेस हैं, सॉफ्ट कॉपी में ऑर्डर करो और आराम से घर जाके प्रिंट आउट करा लो और एक बार रिविजन करके चले जाना, ठीक है। सब चीज़ें इसमें कवर्ड है, ठीक है। तो ये मैगजीन आपको याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी, ठीक है। व्हाट्सएप नंबर नीचे मेंशन, आप चाहो तो कॉल भी कर सकते हो, कॉलिंग नंबर भी मेंशन है, ओके। अब याद रखिएगा, अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो वीडियो को लाइक तो कर ही दो यार, मैंने इतनी सारी चीज़ें आपको समझा दी हैं। इसकी Pdf आपको Telegram ग्रुप में मिल जाएगी, Telegram ग्रुप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। If you are liking our lecture, आपको लग रहा है हम आपको हेल्प कर रहे हैं, तो if you want to contribute, ये हमारा क्यू आर कोड है, फोन पे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी मेंशन है। If you want to donate to us, आप डोनेट कर सकते हैं, बट ये वॉलंटरली डोनेशन है, नहीं भी करोगे कोई बात नहीं, आप वीडियो को लाइक कर सकते हो, वीडियो को शेयर कर सकते हो, अगर आप करना चाहते हो तो आप डोनेट भी कर सकते हो, ठीक है। अब मैं बात करूंगा, याद रखिएगा, आप सोचे होंगे सर क्या इसको और कहीं से बाय कर सकते हैं व्हाट्सएप को छोड़ के, बिल्कुल बाय कर सकते हो। आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो मेरे, ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां पर आप जाओगे आपको अदर सब्जेक्ट के भी नोट्स मिलेंगे, जैसे पॉलिटी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, सबके नोट्स मिलेंगे। और इनकी क्या क्लासेस भी मिलेंगी, बिल्कुल याद रखिएगा इन नोट्स की आपको क्लासेस भी अवेलेबल होंगी, ठीक है। नोट्स प्लस क्लासेस सब कुछ एप्लीकेशन में होगा। Dewashish क्लासेस एप्लीकेशन का नाम है, याद रखिएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ऐप को डाउनलोड करो, वहाँ पर आप क्लासेस भी ले सकते हो, नोट्स भी ले सकते हो, वट एवर यू नीड आप ले सकते हो। आप स्टेट सर्विसेज की प्रिपरेशन करो, अदर एग्जाम की प्रिपरेशन करो, जनरल स्टडीज का कोर्स बना हुआ है, आप जनरल स्टडीज का कोर्स बाय कर सकते हो। If you are preparing for UPSC exam, याद रखिए यूपीएससी लेवल के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो यूपीएससी की तैयारी करते हो तो अदर एग्जाम तो क्लियर हो जाते हैं। तो यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो, याद रखिए क्योंकि आपको पता है बहुत सारे स्टेट सर्विसेज अब यूपीएससी का पैटर्न फॉलो करते हैं, तो यूपीएससी की तैयारी करो, प्री मेंस, आंसर राइटिंग सब कुछ एक जगह कंप्लीट जगह मिलेगा मेरे एप्लीकेशन में। तो ऐप डाउनलोड करो, इन कोर्सेज को मिस मत करो, याद रखिएगा नोट्स, कोर्सेज सब कुछ मैं आपको प्रोवाइड करूंगा एग्जाम पर्सपेक्टिव से, ओके। याद रखिए यहाँ पर हमारा लेक्चर कंप्लीट होता है, हम daily current affairs आपके सामने लेके आते हैं। इसके लिए हमको सिर्फ रिक्वेस्ट रहती है इन लेक्चर्स को हम जो प्रोवाइड करते हैं कि आप वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, कोई डाउट क्वेरी है वो भी बताइए, जो क्वेश्चंस पूछे मैंने वो भी बताइए, हम आपके कमेंट्स को पढ़ते हैं और होपफुली हम आपके सारे कमेंट्स का रिप्लाई भी करते हैं। और मैं जाते तो फिर से बता दूं, इस बुकलेट को जो मैंने अभी आपको बताया है 12 मंथ की बुकलेट को तुरंत व्हाट्सएप करो और अभी ये अपडेटेड बुकलेट आप हासिल कर सकते हो, ठीक है। चलते हैं फिर यहाँ पर, आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा। सो थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।